हलो एवरिवान आएम रिध्रोन वाचिंग स्काइज दो लिमिट सो आज के वीडियो ने बेसिकले हम लोग डिसकस करेंगे एक बहुत ही इंपोर्टन टॉपिक आज बेसिकले हम लोग डिसकस करेंगे जेकस्पो 2020 का सिलेबस उसके साथ साथ बेस्ट बुक्स भी बोल देंगे जेकस्पो के लिए कौन-कौन सा बुक अगर आप पड़े तो आपका जेकस्पो एकजाम 2020 का बहुत ही अच्छा होने वाला है तो अगर आप जेकस्पो 2020 देने आप लोगों के लिए बनाता रहोंगा तो चलिए ज्याद समय लेते वीडियो को आगे बढ़ाते हैं जेकस्पो 2020 सीलेबस और बेस्ट बुक्स टू फॉलो तो चलिए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं सबसे पहले में आप लोगों को बोलना चाहूँगा बेस्ट बुक्स आपको फॉलो करने चाहिए फॉर मैथमेटिक्स टेट टेक्स्ट बुक एनीओन जो आपका स्कूल आपको प्रेफर कर रहा है वही वेट फॉलो किजये कोई प्रॉबब्लम नहीं है पर book आपका खतम हो जाने के बाद, आपका सब समझ जाने के बाद, आपको ये समझ ला है कि आपका basic concept clear है या नहीं, अगर आपका basic concept clear नहीं है तो clear basic concepts, आपना basic concepts clear कीजे वरना आपका result अच्छा नहीं होगा, basic concept clear करना बहुत important है, और उसके बाद, अपना basic concept clear हो जाने के बाद, आप कीजे practice previous years question papers, previous years question papers अगर आप practice करें तो आपको पता चलेगा किस किस type का question आते हैं, और बहुत सारा ऐसा questions जो common आते हैं जेक्सपो में, तो आप अगर previous years का question करें तो हो सकता है आपको कुछ-कुछ questions common भी भी ने, और आपको य जो physical science है हम लोगों का, तो उसका अगर बात करें तो 10th का test book उसके लिए भी physical science के लिए, जो आपका school prefer कर रहा है वो कीजे, पर पूरा खतम कीजे, पूरा समझ के खतम कीजे, and basic concept clear कीजे, physics और chemistry में basic concepts, बहुत important है clear होना, चलिए अब next part में चलते हैं, practice previous years question papers, मैंने यहां भी दिया है practice previous years question papers, क्योंकि physics में और chemistry में बहुत सरा questions common भी आते हैं, और आपको pattern भी समझ में आ जाएगा, किस टाइप के questions जेक्सपो में आता है, तो जेक्सपो में अगर आपको नहीं पता है कि कहां से previous years question डाउनलोड करना है, तो नीचे comment करना मैं ज़रूर आप लोगों को help क करने का कोशिस करूँगा, तो चलिए next part में चलते हैं, next part है जेक्सपो 2020 syllabus जो आप लोगों का main topic है इस वीडियो का, तो चलिए आगे बढ़ते हैं, जेक्सपो syllabus for 2020 session will be prescribed by the authority according to the 10th level syllabus of WBBSE, मतलब WBBSE मतलब हम लोगों का जो West Bengal का board है, उसका जो 10th syllabus है, मतलब Bengali board जो है, उसका जो 10th syllabus है, उसके according ही जेक्सपो का syllabus होगा, मैं बता दूँगा, मतलब सामने में थोड़ा देर बाद ही, दो ती मिनिट बाद ही आपको पता चल जाएगा, आपका syllabus क्या है, मैं in details दिखा दूँगा, पर आपका syllabus रहेगा, वो 10th level ही रहेगा, various topics of 10th level will be asked from the mathematics and physical science, physical science में क्या mainly physics and chemistry, subjects in the entrance test, next, mathematics and physical science are the necessary subjects to study in the exam, क्योंकि यही बहुत ही important है, mathematics से आपका 100 questions आएंगे and physical science से आपका 50-50 number का questions आएंगे, candidates can go through the complete syllabus to score good marks in the exam, आपको complete syllabus खतम करना पड़ेगा, otherwise आपका जो है exam अच्छा बिलकुल नहीं होगा, तो complete syllabus खतम करना बहुत ही important है, अब चलिए आपको complete syllabus पहले दिखा देते हैं, पहले maths का दिखाएंगे, उसके बाद physical science का, आपका जो complete syllabus है, वो आपको दिखा देते हैं, तो चलिए सबसे पहले maths का complete syllabus, यह देखी, यह जो है आपका maths का full syllabus है, यह आप screenshot लेके भी रख सकते हैं, pause करके, या फिर आप इसको लिख के भी रख सकते हैं, कोई problem नहीं है, मैं यहाँ पर दो सेकेंड आपको दे रहा हूँ, आप वीडियो pause कीजे, और इसको भी आप लिख सकते हैं, या फिर इसको लिख के रख सकते हैं, तो यह हो गया आपका maths and physical science का full syllabus, और आपको यह भी पता चल गया, आपको किस टाप को books follow करना है, कैसे follow करना है, तो यही थाज़ का वीडियो, thanks for all the support, और ऐसे ही बहुत अच्छा अच्छा इंट्रेस्टिंग वीडियो जेक्सपूर रिलेटेड चाहिए, अगर तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब मस्ट कर लेना, क्योंकि ऐसी बहुत इंट्रेस्टिंग वीडियो मा आप लोगों के लिए बनाते रहता हूँ, और लाइक करना, शेर मस्ट करना, क्योंकि शेर बहुत इंपोर्टेंट है, और कॉमेंट करना किस टाइब का आपका नया वीडियो चाहिए, तो यही थाज़ के लिए, बहुत जल्दी नया वीडियो के साथ, फिर साब लो समला कर तो ही, तब तक के लि बढ़ाई!